और onedayexamclasses देखिए रेलवे एग्जाम 2024 और 25 की तैयारी के लिए फिर से हमने आपके लिए Science स्पेशल की सीरीज़ को स्टार्ट कर दिया है। इसके पहले भी हमने आपको Science स्पेशल के तीन पार्ट्स कराए थे, इसके बाद वीडियो रुक गई थी, फिर से आपके लिए Science स्पेशल की अब लगातार ये सीरीज चलेगी। ये पार्ट नंबर फोर होगा। इसके पहले के आप लोग तीन वीडियो जा करके प्लेलिस्ट में यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें आपको 25-25 महत्वपूर्ण साइंस के क्वेश्चन कराएंगे जो कि लेटेस्ट अभी आपके रेलवे के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन होंगे और आपके आने वाले जो एग्जाम है एलपी एंड टेक्नीशियन का, जेई का, आरपीएफ का, रेलवे group d और ntpc के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आपको साइंस अपनी बेहतर करके चलनी है और आप लोग भी प्रयास करिए कि आप इन 25 क्वेश्चन में से 20 क्वेश्चन को सही कर पा रहे हैं कि नहीं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, इसमें आपको दो कथन दिए गए हैं, इनमें आपको विचार करना है कि कौन सा कथन आपको सही लग रहा है। कथन नंबर एक और कथन नंबर दो। इसमें पीएच वैल्यू के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर पहले कथन में पूछा जा रहा है कि पीएच में पी जो है जर्मन भाषा में पोटेंज को निरूपित करता है, जिसका अर्थ होता है शक्ति। ठीक है, दूसरा कथन कह रहा है आपसे पीएच पैमाने स्केल पर हम समानता जीरो से लेकर के सोलह तक के पीएच को माप सकते हैं। अब आप बताइए इसमें से आपको कौन सा कथन सही लग रहा है। देखिए पीएच का अगर आप लोग फार्मूला जानते होंगे तो पीएच बराबर होता है minus log H plus ion होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पीएच का जो फुल फॉर्म होता है पोटेंज ऑफ हाइड्रोजन होता है, मतलब हाइड्रोजन की शक्ति जो होती है उसे ही हम लोग पीएच के रूप में देखते हैं। तो पी जो जर्मन भाषा में पोटेंज है उसका अर्थ होता है शक्ति। ये पहला वाला कथन हमारा सही हो गया। ठीक है, अब हम लोग दूसरे के ऊपर जाते हैं। पीएच पैमाने स्केल पर हम जीरो से सोलह तक का पीएच माप सकते हैं। ये कथन बिल्कुल गलत है। आप जानते होंगे सात जो होता है पीएच वो पानी को होता है, पानी को हम लोग न्यूट्रल मानते हैं, उदासीन मानते हैं। तो सात से पहले मतलब जीरो से लेकर के सात तक जितने भी हमारा पीएच मान होगा वो एसिडिक होता है। ठीक है, और सात से लेकर के चौदह तक जितना हमारा पीएच वैल्यू होती है वो हमारा बेसिक होती है। ठीक है, अम्ल और क्षार जिसे हम लोग कहते हैं। तो जीरो से लेकर के हम लोग चौदह तक की पीएच वैल्यू को मापते हैं पीएच स्केल पर, और ये कह रहा है सोलह तक के मापते हैं, तो दूसरा वाला कथन गलत हो जाएगा, पहला वाला कथन हमारा सही होगा। तो इस हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें से आप चूज कर लीजिए। कथन नंबर एक सत्य है और कथन नंबर दो जो है वो असत्य होगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी अपक्रिया जो है वो विस्थापन की अपक्रिया है। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आपको बतानी है। ये चार रिएक्शन इसमें आपको दी गई हैं। ठीक है, चारों रिएक्शन को आप लोग देख लीजिए कि कहाँ पर विस्थापन की अपक्रिया है या फिर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसमें से कौन सी है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सीरीज को आप लोग शेयर करेंगे तो लगातार ये आपकी सीरीज चलती रहेगी जब तक आपका एग्जाम चलेगा। यहाँ पर देखिए पहले रिएक्शन हम लोग देख रहे हैं तो Z N C O three जो है ये टूट रहा है। ठीक है, तो ये टूट रहा है तो विस्थापन अपक्रिया नहीं है। ठीक है, ये अपघटन रिएक्शन है।
अब यहाँ पर एफी जो है कॉपर सल्फेट के साथ क्रिया कर रहा है तो एफी जो है वो कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है, विस्थापित कर दे रहा है अलग, और उसकी जगह पर स्वयं लग जा रहा है। यहाँ पर देखिए कॉपर की जगह पर एफी स्वयं लग गया, तो यहाँ पर ये रिएक्शन जो होगी वो विस्थापन की डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो होगी वो सेकेंड नंबर होगा, मतलब दूसरे नंबर की रिएक्शन होगी। और ये दूसरे नंबर रिएक्शन जो है ये ऑप्शन में दिया गया है कहाँ पर, ये प्रथम है। तो आप इस कथन को जाकर के सही करेंगे। इस प्रकार से आपको एग्जाम में भी करना है। और तीसरी नंबर रिएक्शन में आप देख सकते हैं कि हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिल रहे हैं, मिलना मतलब संयोजन अपक्रिया है, तो ये संयोजन हो गई और ये विघटन हो गई, ये टूट रहा है तो ये विघटन हो गई, ये संयोजन हो गई, ये भी आपका विघटन हो गया। और ये दूसरी रिएक्शन जो होगी वही आपकी जो है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, पहला वाला। पहले वाले में दो लिखा गया है ना, तो दूसरे नंबर रिएक्शन होगी। तो इस प्रकार से आपको समझ करके चलना है एग्जाम में। क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथनों पर आपको विचार करना है, सही उत्तर का आपको चयन करना है। प्रथम कथन में लिखा गया है सभी तत्वों के समस्थानिकों ने मेंडलीफ के आवर्त नियम के लिए चुनौती उत्पन्न की। दूसरे कथन में लिखा गया आवर्त सारणी में हाइड्रोजन कोई निश्चित स्थान नहीं दिया गया था। दोनों कथनों आपको देखना है कौन सा कथन आपको सही लग रहा है। सबसे पहले आप लोग को याद रखना है मेंडलीफ का जो आवर्त नियम था वो कब आया था, 1869 में आया था। उस समय तत्वों की संख्या कितनी थी, तिरसठ तत्वों को लेकर के ये आवर्त सारणी बनाई गई थी। मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण जो थे वो परमाणु भार पर डिपेंड होते थे। 1913 में आधुनिक आवर्त सारणी बनी जो कि मोजले के अनुसार थी, तो तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुण जो थे वो परमाणु क्रमांक पर डिपेंड करते थे, ठीक है। तो आधुनिक वाली परमाणु क्रमांक के आधार पर है और पुरातन जो मेंडलीफ ने बनाई थी 1869 में वो परमाणु भार के क्रम में थी। अब दोनों बातों पर चर्चा करते हैं। सभी तत्वों के समस्थानिकों ने मेंडलीफ के लिए एक चुनौती उत्पन्न की, बिल्कुल सही बात थी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में समस्थानिकों के लिए कोई भी स्थान नहीं था, तो प्रथम, प्रथम कथन हमारा सही हो गया। हाइड्रोजन को निश्चित स्थान नहीं दिया गया था, यह भी बात बिल्कुल सही है। हाइड्रोजन को उन्होंने प्रथम वर्ग में रखने का प्रयास किया था और सातवें हैलोजन के साथ भी रखने का प्रयास किया था, तो इसमें से दोनों कथन ही सही होंगे। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, ऑप्शन नंबर तीसरा, दोनों ही कथन सही होंगे। अब नेक्स्ट देखिए हमारा चौथा क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है 30 वाट का एक उपकरण 12 वोल्ट की बैटरी के साथ संयोजित है, तो उपकरण में प्रवाहित धारा क्या होगी। यह आसान सा क्वेश्चन है, इसे आप लोग बता सकते हैं। कैसे करेंगे, इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा, धारा आपको निकालनी है, शक्ति दी गई है आपको, वोल्टेज दिया गया है, तो P बराबर होता है VI। नोट डाउन कर लीजिएगा अगर आपको फार्मूला ना आता हो तो। P बराबर VI होता है, जहाँ पर P शक्ति है, V वोल्टेज है, I जो है धारा है, I आपको निकालनी है तो I बराबर हो जाएगा P बाई V, ठीक है। P आपको दिया गया है तीस और वी आपको दिया गया है बारह, इसे आप डिवाइड करेंगे तो 2.5 एम्पियर आ जाएगा। धारा हमेशा एम्पियर में होती है तो सही ऑप्शन हो हो जाएगा तीसरा वाला ऑप्शन, ठीक है। तो आप लोग फार्मूला याद रखिएगा, P बराबर वी आई, इससे आपको ये सारी चीज़ें इसमें से मिल जाएंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए तो यहाँ पर आपको चैनल पर सब्सक्राइब की बटन लिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो जो हमारी सबसे पहले आपको मिलती रहे। देखिए हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है किसी वस्तु को अवतल दर्पण के सामने इसकी फोकस दूरी से दोगुनी दूरी टू एफ पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनेगा। ठीक है, सबसे पहले देखिए किस दर्पण की बात कर रहा है, तो अवतल दर्पण की बात कर रहा है और क्या कह रहा है, फोकस दूरी से दोगुनी दूरी पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो हम आपको बता देते हैं कि अवतल दर्पण से बनने वाले जितने भी आपके प्रतिबिंब हैं वो इस प्रकार से यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि आप अगर फोकस पर रखेंगे तो इसका जो प्रतिबिंब है वो अनंत पर बनेगा। ठीक है, अवतल दर्पण की बात करेंगे तो अगर हम वस्तु को रखते हैं वक्रता केंद्र से परे तो इसका प्रतिबिंब बनेगा फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में, उल्टा बनेगा। और तीसरी कंडीशन जो है यही आपसे पूछ रहा है, ये आपसे पूछ रहा है कि फोकस से अगर हम डबल दूरी पर रखें, यहाँ पर देखिए फोकस है, इससे डबल दूरी पर मतलब वक्रता केंद्र पर रखने की बात कर रहा है, ए बी पर हमने वस्तु को रखा और उसका जो चित्र बनेगा वो उसके डबल मतलब उसी के अगर हमने टू एफ पर रखा, यहाँ पर एफ हो गया ये और एफ हो गया ये, तो टू एफ पर रखेंगे तो प्रतिबिंब भी हमारा टू एफ की दूरी पर बनेगा, लेकिन कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। तो ठीक है, तो तीसरे नंबर कंडीशन यहाँ पर फॉलो होगी, इसे आप लोग देख लीजिए। अगर टू एफ पर रख रहे हैं तो टू एफ पर ही उसका प्रतिबिंब बनेगा, लेकिन कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। हमने आपको सारी कंडीशन अवतल दर्पण की बता दी है, इसे आप लोग यहाँ पर से देख सकते हैं। ठीक है, अब देखिए हमने टू एफ वाली बता दी। इसके बाद अगर आप देखेंगे फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में अगर आप वस्तु को रखेंगे तो ये उल्टा बनेगा जाकर के वक्रता केंद्र के परे। अगर आप यहाँ पर देखिए कि फोकस पर रखेंगे तो अनंत पर बनेगा और अनंत पर रखेंगे तो फोकस पर बनेगा। ये दोनों चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। छठवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है थायरॉक्सिन हार्मोन के निर्माण के लिए किस खनिज की आवश्यकता होती है। तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। थायरॉक्सिन हार्मोन के निर्माण के लिए किस खनिज की आवश्यकता होती है? सही ऑप्शन होगा आयोडीन। आयोडीन की आवश्यकता होती है। अगर थायरॉक्सिन हार्मोन में आयोडीन नहीं पहुंचेगा तो गले में आपके थायराइड नामक रोग हो जाएगा, जिसे हम लोग कौन सा रोग कहते हैं, घेंगा रोग कहते हैं। ठीक है, तो आयोडीन कहाँ कहाँ से आपको मिल सकता है? जैसे कि आप देखते होंगे आयोडीन युक्त नमक से आपको आयोडीन मिलेगा, और समुद्री जितनी मछलियाँ होती हैं, समुद्री जितने आपके जानवर होते हैं, वो एक आयोडीन का एक मुख्य स्रोत होते हैं। और हरे पत्तेदार सब्जियां जो होती हैं वो भी आयोडीन का स्रोत होती हैं। तो आयोडीन की अगर आपके शरीर में कमी है तो आप किसी या फिर समुद्री मछली को आप सेवन कर सकते हैं, हरे पत्तेदार सब्जियाँ खा सकते हैं और आयोडीन युक्त नमक का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे ये छठवां नंबर क्वेश्चन था। सातवां नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि विद्युत जनरेटर जनरेटर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। तो पहले कथन में लिखा गया है, प्रत्येक आधे घूर्णन के बाद कुंडली की संगत भुजाओं में धारा की दिशा उलट जाती है। ये पहला कथन आपको सही लग रहा है या फिर दूसरे में लिखा गया है, कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का उपयोग करके ज्ञात की जा सकती है। इसमें से आपको कौन सा सही लग रहा है बताइए। देखिए, ये हमेशा आपसे पहले कह दिया है कि विद्युत जनरेटर की बात कर रहा है। हमने आपको बताया था कि विद्युत जनरेटर जो है फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम पर काम करता है, तो ये तो सही हो गया। और आधे घूर्णन के बाद कुंडली की जो धारा की दिशा होती है उलट हो जाती है, ठीक है, तो ये भी सही है। तो दोनों ही कथन इसके सही है। अगर आपसे विद्युत जनरेटर की जगह पर विद्युत मोटर कहता तो विद्युत मोटर जो है हमेशा फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम पर काम करती है। ये दोनों चीज़ें आपको याद करके चलनी है। जनरेटर करेगा दाएँ हाथ पर और विद्युत मोटर करेगी बाएँ हाथ पर, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको कह रहा है कि समान मोटाई एवं क्रमशः एल और फोर एल लंबाई वाले दो तारों ए और बी पर आपको विचार करना है। यदि ए और बी के प्रतिरोध क्रमशः पॉइंट फाइव ओम और दो ओम आपको दिए गए हैं तो ए की प्रतिरोधकता और बी की प्रतिरोधकता का अनुपात आपको ज्ञात करना है। तो चलिए प्रयास करिए एक बार आप लोग, कौन सा फार्मूला इसमें लगेगा। इसमें देखिए फार्मूला आपको लगाना है आर बराबर रो एल बाई ए, ठीक है, ये फार्मूला आप लोग लगा लीजिएगा। यहाँ पर देखिए आर जो है ये आपका प्रतिरोध दिया गया है, जो कि पहले वाले का पॉइंट फाइव दूसरे वाले का दो ओम दिया गया है। रो आपसे पूछा जा रहा है कि प्रतिरोधकता आपको निकालनी है, इंग्लिश में से कहते हैं रेजिस्टिविटी कहते हैं, तो रो आपको निकालनी है, दोनों का अनुपात आपको निकालना है। एल आपको दिया गया है, पहले वाले का एल है, दूसरे वाले का फोर एल है, और समान मोटाई कह रहा है, मतलब अनुकृष्ट काट का जो क्षेत्रफल है ए जो यहाँ पर लिखा गया है वो कांस्टेंट हो जाएगा, इसका फार्मूले में कोई भी उपयोग नहीं होगा। अगर हम रो वन की बात करेंगे तो रो अगर हम निकालेंगे इसमें से आर बाई एल आ जाएगा। अगर हम पहले वाले रो वन की बात करेंगे तो पहला वाला जो होगा वो पॉइंट फाइव आ जाएगा, यहाँ पर प्रतिरोध पॉइंट फाइव दिया गया है और एल जो दिया गया है वो लंबाई दी गई है। और दूसरे वाले रो टू की बात करेंगे तो दूसरे वाले का प्रतिरोध दिया गया है दो और लंबाई दी गई है फोर एल, तो दो दूनी चार मतलब कि एक बटे टू एल लिख दिया गया, ठीक है। इसे हम लोग अब क्या कह रहा है, दोनों में क्या कह रहा है, अनुपात ज्ञात करना है, तो rho one upon rho two करेंगे तो पॉइंट फाइव अपान एल और वन बाई टू एल, तो एल से एल कट जाएगा और दो अगर पलट करके ऊपर चला गया तो पाँच दूने दस, मतलब कि अगर पॉइंट लगा देंगे तो एक अनुपात एक आ जाएगा। तो rho one upon rho two जो आ जाएगा वो एक अनुपात एक आ जाएगा। तो कहाँ पर लिखा गया? पहले वाले ऑप्शन में लिखा गया है, एक ही लिख दीजिए या फिर एक अनुपात एक लिख दीजिए। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सही ऑप्शन हो जाएगा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है। तो फार्मूला आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, आर बराबर रो एल बाई ए। कहीं पर आपसे लंबाई पूछ लेगा, कहीं पर आपसे प्रतिरोधक पूछ लेगा, कहीं पर आपसे प्रतिरोध पूछ लेगा, कहीं पर आपसे अनुकृष्ट काट का क्षेत्रफल पूछ सकता है। ये सबकी आपको तैयारी करके चलना ही है। नौवां क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है जब एटीपी में टर्मिनल फास्फेट लिंकेज को जल के उपयोग द्वारा तोड़ा जाता है तो कितनी ऊर्जा मुक्त होती है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, अच्छा क्वेश्चन होगा। इसमें कई नए नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो अभी तक आपने नहीं पढ़े होंगे। जैसे एटीपी का जैसे आपको फार्मूला यहाँ पर पूछा गया है कि उसे आप तोड़ेंगे तो कितनी ऊर्जा मुक्त होगी। तो एटीपी का फार्मूला देखिए यहाँ पर लिखा गया है, एटीपी का फुल फॉर्म होता है एडेनोसिन ट्राईफॉस्फेट, जिसे हम लोग एटीपी शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, समझ गए आप। यहाँ पर देखिए एटीपी में जो एडेनोसिन है वो यहाँ पर टोटल ये पूरा एडेनोसिन है, और ट्राईफॉस्फेट की बात करेंगे तो तीन फास्फोरस यहाँ पर लगे हैं, तो ये आपका ट्राईफॉस्फेट हो गया। और एडेनोसिन को भी आप दो भागों में बांट सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो यहाँ पर नाइट्रोजन युक्त संरचना बनी हुई है एडेनिन कहते हैं, और OH वाली संरचना को हम लोग राइबोज कहते हैं। तो एडेनिन प्लस राइबोज जो मिलकर बनता है एडेनोसिन बनता है और ट्राईफॉस्फेट बनता है। ये टोटल जो एटीपी का अणु होता है वो अस्थिर होता है, और जैसे ही ये जल के साथ में क्रिया करता है तो ये टूट जाता है और स्थिर होने का प्रयास करता है। तो इसमें एक एनर्जी निकलती है जिसे आपको याद करके चलनी है, वो हमेशा आपसे इसी फॉर्म में पूछेगा। तो सही ऑप्शन होगा 30.5 किलो जूल अपान मोल जो है ये आपका एनर्जी निकलती है। अगर आपसे जूल में पूछता है तो इस प्रकार से लिखिएगा, अगर आपसे कैलोरी पूछता है तो 7.3 किलो कैलोरी, ठीक है। तो कैलोरी पूछेगा तो 7.3 सही करिएगा, अगर आपसे जूल में पूछ रहा है तो 30.5 आपको सही करना है, ठीक है। इसमें आपको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा 4.2 का तो 30.5 आ जाएगा। दोनों आपको याद करके चलनी है। तो एटीपी का जब भी अणु टूटेगा जल के साथ उपयोग करके तो उसमें ये इतनी एनर्जी निकलेगी, ये आपको याद करके आपके दिमाग में होनी चाहिए 13.5, समझ गए आप। और ये एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट का ये फार्मूला होता है। नेक्स्ट देखिए हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि किस अपक्रिया की पहचान करनी है कि जो पी उत्पाद है वो क्या होगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया कि चूना पत्थर जो है, यहाँ पर देखिए चूना पत्थर है, उसे तोड़ा जाएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, लेकिन पी पदार्थ कौन सा बनेगा, तो उस पी पदार्थ की आपको पहचान करनी है।
चूना पत्थर का फार्मूला क्या होता है? Calcium carbonate, C A C O three होती है। इसे अगर आप तोड़ेंगे तो क्या निकलेगा? सी ए ओ बनेगा और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी। तो पी पदार्थ आपसे पूछ रहा है ना, तो पी पदार्थ होगा कैल्शियम ऑक्साइड, जो कि सही ऑप्शन कौन सा होगा? सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन, ठीक है। चूना पत्थर को अगर आप तोड़ेंगे तो calcium oxide plus carbon dioxide gas निकलेगी। तो पी पदार्थ आपसे पूछा जा रहा था, तो सही ऑप्शन होगा हमारा दूसरा वाला ऑप्शन। ये हमारा दसवां क्वेश्चन था। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, परावैगनिक किरणों के अत्यधिक संपर्क से आने पर क्या हो सकता है? अल्ट्रावायलेट जो किरण आती हैं सूर्य के प्रकाश से, उनसे आपको बचना होता है। उनसे इसलिए आपको बचने कहा जाता है ताकि आपका त्वचा जो है वो झुलस ना जाए, त्वचा में कैंसर ना हो जाए। तो यूवी रेज से संपर्क में आने से बचने पर त्वचा कैंसर से आप बच सकते हैं। अगर इसका प्रभाव पड़ेगा त्वचा में तो त्वचा कैंसर हो जाता है, ठीक है। तो चौथा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। अब देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है किसी उत्तल दर्पण की फोकस दूरी अगर 15 सेंटीमीटर आपको दी गई है तो नई कार्तिकेय चिन्ह परिपाटी का पालन करते हुए इसकी वक्रता केंद्र पर कितनी दूरी होगी, ये आपको ज्ञात करनी है, ठीक है। तो कैसे करेंगे? देखिए उत्तल दर्पण है तो उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो पॉजिटिव में होती है हमेशा, और अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो नेगेटिव में होती है। तो यहाँ पर यह तो बात हो गई कि उत्तल दर्पण की फोकस दूरी पॉजिटिव में रखनी है। अब क्या कह रहे हैं, वक्रता केंद्र कितनी दूरी पर स्थित होगा? अगर हम बात करें तो सी वक्रता केंद्र बराबर होता है टू एफ, मतलब फोकस दूरी का अगर दोगुना कर लेंगे तो हमको मिल जाएगा क्या, वक्रता केंद्र। तो हमको एफ तो दिया गया फोकस दूरी, इसका दोगुना कर लीजिए, दो गुणे पंद्रह कर लीजिए तो हमको मिल गया तीस, तीस सेंटीमीटर, ठीक है। तो अगर हमको दिया गया है पॉजिटिव में तो हम पॉजिटिव में ही रखेंगे। उत्तल दर्पण की बात करेगा तो फोकस दूरी पॉजिटिव होगी और इसका अगर बात करें हमारे क्षमता भी पॉजिटिव होगी और वक्रता केंद्र भी पॉजिटिव होगा। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है। अगर हम बात करें अवतल दर्पण की तो वहां पर फोकस दूरी भी निगेटिव आपको मिलेगी और वक्रता केंद्र भी आपको निगेटिव मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा पहला वाला। अब नेक्स्ट देखिए हमारा तेरह नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है मूत्र में पानी की मात्रा कितनी होती है, ठीक है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। मूत्र में देखिए पानी की मात्रा जो होती है पंचानवे परसेंट पानी होता है और पाँच परसेंट जो होता है उसमें आपको यूरिया मिलेगा, अकार्बनिक लवण मिलेंगे, कार्बनिक लवण मिलेगा, यूरिक एसिड मिलेगा। इस प्रकार से पाँच परसेंट में धीरे धीरे तत्व होते हैं। तो कमेंट बॉक्स में आप लोग ये बताइएगा कि यूरिया का फार्मूला क्या होता है, ठीक है। दो चीज़ें आपको बतानी है, सबसे पहले आपको यूरिया का फार्मूला बताना है कमेंट बॉक्स में, और दूसरा कि यूरिया में कितने परसेंट नाइट्रोजन होता है।
ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछता है कि यूरिया में कितने परसेंट नाइट्रोजन होता है। ऑप्शन आपको दिए दे रहे हैं चालीस परसेंट, एग्जैक्ट आपको बताना है छियालीस परसेंट, छप्पन परसेंट या फिर साठ परसेंट। ये ऑप्शन आपको दिए दे रहे हैं कि यूरिया में कितने परसेंट नाइट्रोजन होता है। ये चार ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करना है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सर्वदाता कहा जाता है, जो सभी को दे सकता है, उसे हम कहते हैं ओ ब्लड ग्रुप वाला जो होता है वो सभी को दे सकता है, क्योंकि इसमें एंटीजन नहीं होता, एंटीबॉडीज ही होती हैं। और सर्वग्राही जो होता है ए बी वाला होता है, वो सबका ग्रहण कर सकता है, क्योंकि इसमें एंटीबॉडीज नहीं होती हैं, एंटीजन होता है। तो सर्वदाता ओ है और सर्वग्राही जो होगा वो ए बी होगा। बहुत बार क्वेश्चन ही पूछा जा रहा है। अब नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह है। इसमें आपसे कहा गया है कि 40 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होगी। हमने आपको बताया कि उत्तल लेंस की जब भी बात करेगा तो उसकी सारी चीज़ें पॉजिटिव होंगी, चाहे फोकस दूरी हो चाहे उसकी क्षमता हो। और हमेशा क्षमता निकालने के लिए आपको क्या करना होगा, उसे मीटर में करना होगा। जैसे आपको फोकस दूरी सेंटीमीटर में दी है ना, तो डायोप्टर डी बराबर जो होता है, डी बराबर होता है वन बाई एफ, ठीक है। अब डी बराबर वन बाई एफ अगर आपको दिया गया है तो फोकस दूरी आपको एफ तो यहाँ पर दी गई है, तो क्षमता आपको डी आपको यहाँ पर से निकालनी है। तो यहाँ पर से सबसे पहले आपको क्या करिए कि 40 सेंटीमीटर को आप चेंज कर लीजिए। 40 सेंटीमीटर को आपको चेंज करना है, किसमें, मीटर में चेंज करना है। तो 40 बटे सौ कर देंगे और वन बाई अगर एफ करेंगे 40 बाई सौ तो 100 पलट करके ऊपर चला जाएगा तो 100 बटे चालीस हो जाएगा। और इसे अगर आप डिवाइड करेंगे तो 2.5 डायोप्टर आ जाएगा। तो क्षमता की बात करेंगे तो 2.5 डायोप्टर इसकी क्षमता आ जाएगी, किसमें आएगी, पॉजिटिव है, क्योंकि उत्तल लेंस की बात कर रहा है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सही ऑप्शन होगा दूसरा ऑप्शन। समझ गए आप लोग। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर एक वाटर हार्वेस्टिंग की संरचना आपको दी गई है। इस प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे। ये जितने क्वेश्चन करा रहे हैं सब आपको एक ही सीरीज के क्वेश्चन करा रहे हैं, ठीक है। ये सोलह नंबर क्वेश्चन है आज का। अब यहाँ पर देखिए जल संग्रहण की एक संरचना यहाँ पर आपको दी गई है। इसमें ऊपर से नीचे ढलान की ओर एक संरचना संरचना दी जा रही है, जिसमें कैचमेंट एरिया है, खादिन या क्रॉप्ड एरिया है, बंड यहाँ पर दिया गया है, सेलिन एरिया है, सेलो ड्रैगवेल है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से एक संरचना दी गई है और आपसे पूछ रहा है कि ये संरचना किसको दर्शाती है, एक पद्धति है, ये किसको दर्शाती है, तो सीधे सीधे यहाँ पर खादिन प्रक्रिया या फिर खादिन सिस्टम को ये दर्शा रही है। जैसे कोई ढलान में कोई संरचना होती है तो पानी जैसे नीचे की ओर आता है तो सबसे पहले पानी मिट्टी को भी साथ में लेकर आता है, जो कि मिट्टी उपजाऊ होती है। और जो कि नदियों के आसपास किनारे की मिट्टी जो होती है वो खादिन मिट्टी होती है। खाद, खादर और बागर, जो आपने दो मिट्टियां पड़ी होंगी जलोढ़ मिट्टी में, तो खादिन जो क्षेत्र होता है नदी के आसपास का क्षेत्र होता है, जो मिट्टियां नदी बहा करके लाती हैं। तो जैसे पानी आता है तो मिट्टी साथ में लाता है, तो खादिन मिट्टी वहाँ पर आ जाती है। तो यहाँ पर हम लोग क्राफ्ट एरिया, यहाँ पर हम लोग खेती कर सकते हैं। और जो पानी एक्स्ट्रा होता है, यहाँ पर अगर हम लोग एक बाउंड लगा दें तो पानी इसके ऊपर से बह करके सेलिन एरिया में जाता है, उसमें कुछ मिट्टी आ जाती है, फिर मिट्टी यहाँ पर रुक जाएगी सेलिन एरिया में, और फिर पानी जो है वो यहाँ पर सेलो ड्रगवेल में चला जाएगा। तो एक हमें शुद्ध वाटर ही मिल जाता है। तो इधर से हमको वाटर मिल जाएगा, इधर से हमको खेती मिल जाएगी, क्रॉप्ड एरिया है। तो इस प्रकार से ये वाटर हार्वेस्टिंग मतलब जल संग्रहण की विधि भी है, इससे हमारी खेती भी हो जाएगी और यहाँ पर हमें शुद्ध पानी मिल जाएगा। तो इस प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं खादिन सिस्टम। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सही ऑप्शन हमें डी वाला ऑप्शन हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पर दिया गया है, किसी वस्तु को माइनस दस डायोप्टर क्षमता वाले लेंस के मुख्य अक्ष पर पंद्रह सेंटीमीटर दूरी पर रखा गया है तो प्रतिबिंब कैसा होगा, ये आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पर माइनस दस डायोप्टर कह दिया, तो इसका मतलब कि यहाँ पर जो अगर लेंस की बात करेंगे तो यहाँ पर वो अवतल लेंस होगा, क्योंकि माइनस में कह दिया है और 15 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। तो हम लोग एक काम करते हैं ना कि इसको निकाल लेते हैं, डायोप्टर से हम लोग निकाल लेते हैं फोकस दूरी इसकी। तो डी बराबर होता है वन बाई एफ के, और डायोप्टर यहाँ पर 10 दिया गया है आपको, तो वन बाई एफ कर लेंगे। और ये हमेशा मीटर में होता है तो इसे सेंटीमीटर में आपको चेंज करना होगा, तो इस प्रकार से कर लीजिए। तो अब अगर हम फोकस दूरी की बात करेंगे तो फोकस दूरी माइनस दस सेंटीमीटर निकल करके चली आएगी, ठीक है। तो ये माइनस दस सेंटीमीटर हमारी फोकस दूरी आ गई। तो अब हम लोग फार्मूले के ऊपर रख देते हैं, वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U, ठीक है। ये हमारा प्रतिबिंब निकालने का फार्मूला होता है लेंस के लिए। यहाँ पर दिया क्या गया है आपको, फोकस दूरी आपको दी गई है माइनस दस की, तो रख लीजिए माइनस दस। वी आपको निकालना है, वन बाई वी आपको निकालना है, वन बाई यू आपको देखें यहाँ पर यू जो होगा वो जो कार्तिकीय प्रणाली है उसमें यू हमेशा निगेटिव में होता है। तो अगर यहाँ फार्मूले में निगेटिव है तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस पंद्रह आपको रखना पड़ेगा। और वन बाई वी अगर आपको निकालना है तो पंद्रह को इधर भेजना पड़ेगा, वन बाई टेन इस प्रकार से कर लीजिए, ठीक है। अगर यहाँ पर आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम हो जाएगा तीस, दस तेई तीस और पंद्रह दूनी तीस, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस पाँच बटे तीस, ठीक है। तो इस प्रकार से पाँच छक्का तीस, तो v बराबर माइनस का सिक्स आ जाएगा। माइनस ये दर्शा रहा है कि प्रतिबिंब जो है आपका आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। आभासी मतलब कि प्रतिबिंब वस्तु की तरफ ही बनेगा, तो आभासी और सीधा। अवतल लेंस की पहचान यही होती है कि आभासी और सीधा ही बनता है, और उत्तल लेंस की पहचान होती है वास्तविक और उल्टा बनता है, ठीक है। तो माइनस भी यहाँ पर लग गया, माइनस यही दर्शा रहा है कि प्रतिबिंब जो है आभासी बनेगा। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? सही ऑप्शन होगा यहाँ पर से तीसरा ऑप्शन। मैंने बता भी दिया कितना बनेगा। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है माइनस सिक्स तो उससे भी आप लोग सही कर दीजिएगा, नहीं तो आप लेंस को देख करके ही समझ सकते हैं कि आभासी और सीधा बनेगा कि नहीं, क्योंकि लेंस यहाँ पर आपको दे दिया है निगेटिव में, तो आप समझ जाइए अवतल अवतल लेंस है और अवतल लेंस है तो आभासी और सीधा बनेगा। डायरेक्ट आप इसे सही करके भी जा सकते थे। अब नेक्स्ट देखिए हमारा अठारह नंबर क्वेश्चन है, कार्बन परमाणु के एल कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सबसे पहले कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? कार्बन का परमाणु क्रमांक सिक्स होता है। अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो दो और चार इसके कोश मिलेंगे। तो जैसे कोशों की संख्या क्या होती है, के एल एम एन, इस प्रकार से कोश आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो क्या कह रहा है कि एल कोश में के में दो हैं तो एल में चार होंगे। सही ऑप्शन कौन सा होगा? सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन, ठीक है। समझ गए आप लोग? तो दूसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से के एल एम एन कोश करके आप इसे समझ सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए हमारा उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ऑक्सीजन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? इसे भी आपको समझ के करना है। जैसे कि ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? आठ। इसे आप अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो पहले कोश में दो मिलेंगे, दूसरे कोश में सिक्स मिलेंगे। तो पहला कोश हम के कहते हैं और दूसरे कोश को एल कहते हैं, ठीक है। अब ये बाह्यतम कोश की बात कर रहा है तो बाह्यतम कोश किसका? एल ही होगा। तो एल में कितने होंगे? छः होंगे। एल में छः होंगे तो सही ऑप्शन कौन सा करेंगे आप? इसका भी दूसरा वाला ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा, ठीक है। समझ गए आप लोग? इस प्रकार से आपको समझ कर करनी है। न्यूलैंड ने अपने अष्टक की जो नियम दिया था उसकी तुलना किससे की थी, ये आपको बताना है। हमने आपको बताया कि एग्जाम में जो है मोजले से पहले वाली भी पूछी जा रही है, न्यूलैंड का अष्टक का नियम पूछा जाएगा आपसे, मेंडलीफ का पूछा जाएगा, वो सब हम आपको इस वीडियो में कवर करके चल रहे हैं, कोई भी आपका छूटेगा नहीं। तो न्यूलैंड ने अपने अष्टक के नियम की तुलना की थी संगीत के स्वरों से, ठीक है, सही ऑप्शन तीसरा होगा। यहाँ पर देखिए, ये न्यूलैंड के अष्टक के नियम की सारणी है। इसमें न्यूलैंड ने इस प्रकार तत्वों को रखा था कि hydrogen, helium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen कि आठवां जो तत्व लौट कर करके है, फिर से अगर हाइड्रोजन के नीचे आ रहा है तो इन सभी तत्वों की विशेषताएँ एक समान होंगी, ठीक है। जो भी तत्व रखे गए हैं उनकी विशेषताएँ एक समान होंगी। लेकिन संगीत के स्वर में इस प्रकार रखा गया था, जैसे सा रे गा मा पा दा नी, इसके बाद फिर से सा से स्टार्टिंग करेंगे ना, सा रे गा मा पा दा नी सा। तो अगर हम लौट करके जो आठवां तत्व हमारा है फिर से उसी के नीचे आ जाएगा तो उसके गुण एक समान हो जाएँगे। लेकिन कैल्शियम के बाद ये आपका न्यूलैंड की जो अष्टक का नियम था ये टोटल फेल हो गया था, तो कैल्शियम तक ही लागू होता है, ठीक है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछेगा कि न्यूलैंड का अष्टक का नियम कहाँ तक लागू होता था, तो कैल्शियम तक ही लागू होता था। प्रत्येक आठवें जो तत्व के गुण होते थे वो समान होते थे, और ये किस पर लागू किया था, ये संगीत के स्वरों को देख करके उसी प्रकार से इसे इसकी रचना की गई थी, ठीक है। तो सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला। अब देखिए हमारा 21 नंबर क्वेश्चन है, इसमें आपसे दिया गया है समान लंबाई समान मोटाई वाले तीन तार ए बी सी के प्रतिरोध आपको दिए गए हैं, एक पॉइंट फाइव पॉइंट टू फाइव है, तो उनकी प्रतिरोधकताएं क्या होंगी आप बताइए। इसके पहले हमने आपको प्रतिरोधकताएं का सूत्र बताया था, फिर से उससे एक क्वेश्चन पूछ लिया आपसे। तो ए बी सी तीन आपको यहाँ पर प्रतिरोध दिए गए हैं, तो रो बराबर हमने आपको बताया, आर बराबर बताया था रो एल बाई ए। आप क्या कह रहे हैं, समान लंबाई और समान मोटाई, तो अनुकृष्ट काट का क्षेत्रफल भी समान हो गया और लंबाई भी इसने समान कर दी, तो आर डिपेंड कर गया डायरेक्ट रो पर, मतलब कि प्रतिरोधकता जो डिपेंड कर गई वो प्रतिरोध पर कर गई, ठीक है। प्रतिरोध आपको दिया गया है तो रो बराबर क्या होगा, रो वन अनुपात रो टू, इस प्रकार आपको तीनों निकालने हैं। तो R one, R two, R three, इन तीनों का जो रेशियो होगा वही प्रतिरोधकता का रेशियो होगा, ठीक है। तो इन तीनों का रेशियो निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इन तीनों का प्रतिरोध का रेशियो कर लेते हैं, वन पॉइंट फाइव को वन बाई टू लिख सकते हैं और पॉइंट टू फाइव को हम लोग लिख सकते हैं वन बाई फोर। अगर एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, चार दो एक का रेशियो आ गया, तो चार दो एक का रेशियो होगा, कहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर लिखा गया, तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, प्रतिरोधकताएं उनकी जो होंगी वो इसी रेशियो में होंगी जो रेशियो में इसका प्रतिरोध है, तो चार दो एक के अनुपात में होंगी, ठीक है। सही ऑप्शन इसका दूसरा वाला हो जाएगा। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग किसमें नहीं किया जाता है, ठीक है। तीन चीजों में किया जाता है, टूटी हड्डियों को सहारा देने में बिल्कुल किया जाता है, पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसका फार्मूला क्या होता है, C A S O four into half H two O, ठीक है। हाफ एच टू ओ जो होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस में होता है। आप लोग कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि प्लास्टर ऑफ पेरिस से किससे बनता है, जिप्सम से बनता है। तो जिप्सम का फार्मूला आप लोग बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप लोग जिप्सम, जिप्सम का फार्मूला बताइएगा, उसी से आपका पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। टूटी हड्डियों का सहारा देने में, खिलौना बनाने में, भवन सामग्री के रूप में, तीनों में प्रयोग किया जाता है। खाना बनाने में इसका कोई भी इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस का काम होता है जोड़ने का, खाना बनाने का कोई काम नहीं होता है। अब नेक्स्ट देखिए हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन है। इसमें आपको दिया गया है एक विज्ञान की पुस्तक में समान औसत त्रिज्या, समान लंबाई की दो परिनलिकाओं P और Q को दर्शाया गया है। Q के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या P के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या की दोगुनी है। यदि दोनों परिनलिकाओं में फेरों की संख्या समान है तो परिनलिका P में धारा और परिनलिका Q में धारा की कितनी गुनी है, ये आपको बताना है। अच्छा क्वेश्चन है, इसमें बहुत ढेर सारे क्वेश्चन नए प्रकार से रखे गए हैं, उनको भी आपको देख करके चलना है। नहीं आए, बहुत आपको लंबा लग रहा है तो आप छोड़ दीजिए, लेकिन जो इजी होगा उसको आपको करके ही आना है। जैसे कि यहाँ पर आपसे परिनलिका की बात की है और चुंबकीय क्षेत्र की बात की है, तो यहाँ पर एक फार्मूला होता है, बी बराबर चुंबकीय क्षेत्र बराबर बी बराबर होता है mu N I upon two R, ये फार्मूला होता है। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। इसमें दो चीज़ों की चर्चा की है। यहाँ पर कहा गया है ना, क्यू के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या और पी के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या की दो गुनी है, तो हम इसे बी वन मान लेते हैं और इसे बी टू मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसे पी वाले को मान लेते हैं, पी परिनलिका का है, ये क्यू वाले का है, ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं। अब क्या कह रहे हैं, समान औसत त्रिज्या, तो त्रिज्या हमारी समान है तो ये कट जाएंगी, ये कांस्टेंट हो गई, दोनों कट जाएंगी। अगर हम बात करते हैं कौन कितना गुना है या कौन कितने अनुपात में है, म्यू तो कांस्टेंट होता है, ये दोनों में कट जाएगा। एन क्या कह रहा है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कह रहा है दोनों परिनलिकाओं में फेरों की संख्या समान है, एन जो है फेरों की संख्या है, ये भी आपका कट जाएगा। तो B one upon B two depend कर गया I one upon I two पर, ठीक है। तो अब क्या कह रहा है, क्यू के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या पी के अंदर खींची गई रेखाओं की संख्या की दोगुनी है, मतलब बी वन अगर एक होगा तो बी टू दो होगा, ठीक है, ये दिया गया है आपको। तो अगर बी वन एक होगा, बी टू दो होगा, तो I one upon I two क्या होगा, इसी रेशियो में होगा, I one एक होगा, आई टू दो होगा, ठीक है, समझ गए आप। तो आपसे पूछ क्या रहा है, परिनालिका पी में धारा क्यू में धारा की कितनी गिनी होगी, मतलब पी में जो धारा है वो क्यू की धारा की, क्यू में देखिए धारा दो है और P में धारा होगी एक तो कितना है? आधी होगी उसकी, Q की धारा की आधी होगी तो एक बटे दो कर दीजिए। सही ऑप्शन कौन सा होगा? सही ऑप्शन हो जाएगा एक बटे दो। जो अनुपात में B one upon B two बराबर I one upon I two होगा तो P में धारा जो होगी Q की धारा की आधी होगी, सही ऑप्शन हो जाएगा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा ऑक्सी श्वसन के लिए किस तत्व की आवश्यकता होती है, ठीक है। इस सीरीज में हमको 24 क्वेश्चन मिले हैं, जितने क्वेश्चन मिलेंगे वो सारे क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे। एक ही सेट के क्वेश्चन है और पिछले रेलवे के एग्जाम के पूछे गए क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं इसका लेवल कैसा है। इसका कमेंट बॉक्स में आप लोग जवाब दीजिएगा। बीच बीच में एक दो क्वेश्चन आपसे पूछे थे, जैसे कि आपको यूरिया का फार्मूला और यूरिया में कितना नाइट्रोजन होता है इसको आपको बताना है, और आपसे जिप्सम का फार्मूला बीच में पूछे थे और एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। नहीं आएगा तो कमेंट बॉक्स में आपको बताने का प्रयास करेंगे या नेक्स्ट वीडियो जो आएगा उसमें आपको बताने का प्रयास करेंगे। आपने इन 24 प्रश्नों में कितने प्रश्न सही करने का प्रयास किया है इसे आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हम आपके लगातार ये सीरीज चलाने का प्रयास करेंगे। वीडियो को आप लोग ज़्यादा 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 छात्रों के ऊपर पहुंचाने का प्रयास करिए। अगर आपका स्कोर 24 में से 18 प्रश्नों तक भी रहता है तो आपका बेस्ट स्कोर माना जाएगा, क्योंकि प्रश्न का लेवल जो है वो काफ़ी अच्छा था। तो आप 18 तक भी कर लेते हैं तो बेहतर है, लेकिन 15 से नीचे आपका स्कोर नहीं होना चाहिए। कोई भी एग्जाम हो, 25 या 24 क्वेश्चन में से 15 के नीचे अगर आप जा रहे हैं तो आप बहुत ज़्यादा लो हैं। आपको लगातार इस सीरीज को देखने का हो सकता है ताकि आपका लेवल जो है कम से कम 20 आ सके और एग्जाम आते तक आप पूरे के पूरे 25 से 25 क्वेश्चन सही कर सकें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। किसी प्रश्न में डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। ये सीरीज आपके लिए लगातार जारी रहेगी, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है।